हलो दोस्तों नमस्कार मेरे इस यूटूब चैनल में मैं आप सभी लों का दिल से बंद मस्वाद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मारूती सुजुक इंडिया लिमिटेट के उपर सबस्तों पहले हम देख लेते हैं आज के कारोबार मारूती सुजुक इंडिया लिमिटेट का करन प्राइज हमें देखने को मिल रहा हुभी 6,831 रूपय का दोस्तों इस स्टॉक में गिरावाट हुआ है आज 34 रूपय का परसेंट में हम देखेंगे 0.5 जीरो परतिसत का गिरावाट आज मारूती सुजुक इंडिया लिमिटेट की उपर हमें देखने को मिला दोस्तों यह स्टॉक सुबह ओपेन हुआ था 6,881 रूपय के प्राइज में हाई लगाया है इसने आज का 6,949 रूपय का और लो देखने को मिला है आज इसी स्टॉक में 6,806 रूपय पचासी पैसे का दोस्तों करेंट में इसका मार्केट के प्लैजिशन हमें देखने को मिल रहा है 2.06 ट्रिलियन का पी रेसियो आज हमें देखने को मिल रहा है 46.18 का दोस्तों यह पिछले दिन क्लोजिंग हुआ प्राइज था दोस्तों पिछले दिन यह क्लोज हुआ था 6,865 रूपय के भाव में बाउंड विक का हाई हमें दिखाया है इसी स्टॉक ने 6,88329 रूपय का वही बाउंड विक का लो हमें देखने के मिला हैसी स्टॉक में 4,406 रूपय का दोस्तों यह हो गया आज का कारोबार मारूती सुजुक इंडिया लिमिटेड की उपर अब हम चार्ट की उपर चलेंगे अगले ट्रेडिंग दे में क्या प्लान कर सकते हैं इन सबी बातों को जानेंगे और पिछले अनालेसिस को भी हम देखेंगे थोड़ा सा और पिछले अनालेसिस को भी हम देखेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारा यूटूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पिलिज सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन कौन करना बिलकुल मत भूलिएगा दोस्तों चार्ट के उपर हम आते हैं 15 मिनट का टाइम फ्रेम चार्ट में मैंने लिया हुआ है पिछले दिन का अनलेसिस को हम समझते हैं दोस्तों इस पॉइंट से मैंने एक ट्रेंड लाइन डोग किया था नेक्स ट्रेडिंग डे के लिए और इस पॉइंट को या ब्रेक आउट करके इस आसपस क्लोजिंग हमें देखने को मिला था कल आज इस स्टॉक्स ने हमारा जो टार्गेट था पहला मैंने बाइंग लेवल 688 के उपर दिया हुआ था इस स्टॉक्स के उपर और इस स्टॉक्स ने अल्रेडी अपना पहला टार्गेट एचीप किया इसके बाद या नीचे के लिए इस लाइन तक आ गया दोस्तो यह हो गया पिषल दिन के अनलेसिस अब हम देखते हैं अगले ट्रेडिंग डे में क्या कर सकते हैं इस trend line को हम रहन देंगे इस trend line को हम रहन देते हैं क्यूकि यह देखिए यहाँ पर इसने support लिया हुआ resistance लिया है यहाँ पे भी resistance लिया है इस point पे भी resistance लिया इस point पे भी और यहाँ आके वापस से support ले रहा है तो अब अगले trading day में यह उपर के levels को हमें फीर से दिखा सकता है जो कि आस पास तक आ जाये गए इसका price तो हम next trading day में buying करके जा सकते हैं इस stocks को और नीचे से मां एक trend line draw करूँ इस low को मिलाते हुए इस तरीके से आसे तो यह भी work करेगा next trading day के लिए और यह इसी range में इस तरीके से open होके उपर निकलता है तो एक बड़ा breakout हमें उपर के levels में देखने को मिल जाएंगे यह नीचे आएगा तो breakdown भी हमें देखने को मिल जाएगा finally हम इसको wait करेंगे कल उपर से एक triangle button का निवार होते हुए हमें देखने को मिलेगा इसके बाद ही हम EC stocks में इंटर करेंगे risk trader बिल्कुल इंटर कर सकते हैं next trading day में scandal के high के उपर stoppers रहेगा इस candle का target हमारा बन जाएगा पहला यह और दूसरा होगा यह risk trader के लिए है अगर आप risk लेए चाहे तो बिल्कुल ले सकते हैं mention कर देता हूं मैं इस point पे हमारा buying level रहेगा 6840 रुपए का पहरा target हो जाएगा हमारा 6930 रुपए का इस दोरान हम अपना stoppers रखेंगे 6800 रुपए का यहाँ पे मैं mention कर दे रहा हूं buying हम करके जा सकते हैं इस stocks को 6840 रुपए के उपर हमारा target रहेगा 6900 और दूसरा target हो जाएगा 6930 रुपए का दोस्तों इस दोरान हम अपना stoppers रख सकते हैं मारुति सुजुक इंडिया limit की उपर होगा 6800 रुपए का यह हमारा stop loss हो जाएगा एक trading day के लिए आप इन लेवलों को ध्यान में रख सकते हैं note कर now note कर सकते हैं तो दोस्तों यह हो गया मारुति सुजुक इंडिया limit की उपर simple analysis है simple way मैं आपको समझाने का प्रयास किया है हम इंटर करेंगे safe trader के लिए है यहाँ line डोग कर दे रहा हूँ आपको समझ में आएगा यह देखिए उपर से high को मिला के मैंने एक trend line डोग किया तो यहाँ पर एक triangle pattern के निर्वाड होते हुए हमें देखने के मिल रहा है और यह stock open होके इस line तक जाएगा किया वापस गिर सकता है यहाँ पर गिरने के बाद फीर यह निकलेगा यहाँ से और यहीं से हो सकता है breakout करे या वापस आके यहाँ से नीचे breakdown मार दे तो यह दूनों condition है मारति सुजुक इंडिया लिमिटेट की उपर next trading day के लिए तो आप अपने अनुसार view बना सकते हैं और open होने के बाद ही कुछ projection के बाद ही यह pattern complete होता है तो अभी आप trade इंसेट कीजिएगा बाकी move अगर नहीं मिलता है बाकी अगर trade लेने को अगर point पे नहीं मिलता है तो हम बिल्कुल avoid करेंगे next trading day में trade नहीं लेंगे आप देख पा रहाँगे यह जो triangle है यह उपर नीचे दोनों side से support और जो resistance है वे बार बार retesting हो चुके हैं तो इस बात को भी अभ्यान में रखिएगा मने जैसा pattern बनाया है यह pattern अगर follow होता है तो हम इंटर करेंगे otherwise avoid कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपने हमारा free telegram channel अभी तक जोई नहीं कहते फिलीज जोईन कर लिजेंगे वहाँ आपको live market कुछ update देखने को मिल जाएंगे दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद